चलिए बनाते हैं kheer Puri, वो भी देसी स्टाइल में। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। मैं यहाँ पे तीन किलो मैदा ली हूँ, इसे हम चाल लेंगे अच्छे से ताकि इसमें कोई कचरा हो तो वो निकल जाए। अब मैं इसमें एक पैकेट मंगरेला डाल रही हूँ। इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक देंगे, इसमें ज़्यादा नमक नहीं देना है, बस थोड़ा सा ही देना है क्योंकि इसे अच्छे से मिला लेंगे ताकि ये मिल जाए। अब इसमें हम 100 ग्राम के करीब रिफाइन ऑयल डालेंगे ताकि ये खस्ता बने। तेल और मैदे इन सबको हम अच्छे से मिला लेंगे और इसे अच्छे से सान लेंगे। मैं इसे देखिए सान ली हूँ। वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाता है इसलिए मैं पूरा नहीं दिखा रही हूँ। अगर आपको इस तरीके से वीडियो पसंद आती है तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं ऐसे वीडियो फिर से लाऊंगी। हम सब मिलकर यहाँ ईंटें का चूल्हा बना रहे हैं और इसे जलाने की कोशिश कर रहे हैं। ये kheer Puri अकेले नहीं बना रही हूँ, मेरी भाभी, मेरी कज़न सिस्टर मिलके हम सब बना रहे हैं और हमें बहुत मज़ा आ रहा था। हंसी मजाक करते करते कब बन गया पता भी नहीं चला। हम यहाँ पे दो किलो दूध की खीर बना रहे हैं। दूध हम पहले ही गैस में उबाल लिए थे, इसमें तेज़पत्ता डाले हैं। अब इसे चूल्हे पे चढ़ा देंगे। इसमें एक बार और उबाला आएगा तो हम इसमें चावल डालेंगे। हम यहाँ पे अरवा चावल से खीर बना रहे हैं। चावल को हम लोग पहले ही पीस लिए हैं। अब इसमें हम आधा किलो दूध और डाले हैं। दूध हमें कम लग रहा था इसीलिए तो अब ये ढाई किलो हो गया है। देखिए अब इसमें चावल डालेंगे और इसे चलाते रहना है क्योंकि नीचे आंच है। लकड़ी कज़न सिस्टर इसमें चावल डाल रही है, मैं नीचे से आंच लगा रही हूँ। इसे चलाते रहना है, इसे बिल्कुल नहीं छोड़ना है क्योंकि नीचे लग भी सकता है, इसलिए चलाते हुए खीर को बनाना है। और आप एक बार ऐसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अगर आप शहर में रहते हो तो ऐसा नहीं कर सकते हैं, पर गांव वाले तो ऐसे ज़रूर बना सकते हैं। मैं ये वीडियो नहीं बना रही थी पर मैं सोची कि बना दूं एक बार। अगर आप लोगों को पसंद आया होगा तो आप प्लीज़ कमेंट में बताइएगा, हम फिर से ऐसा वीडियो बनाएंगे, ऐसे ही चूल्हे पे कुछ बनाएंगे। अगर आप जो भी बनवाना चाहते हैं आप वो भी कमेंट में बता सकते हैं। खीर को चलाते रहना है ताकि ये नीचे से लगे नहीं। अब हम इसमें 300 ग्राम के करीब चीनी डालेंगे। चीनी मेरी अम्मी डाल रही है, अम्मी अंदाज से ही डाल रही है, लेकिन ये एक किलो चीनी था जिसमें से हम 300 ग्राम चीनी डाल दी है। अब इसे अच्छे से चला लेंगे। इसे चलाते रहना, इसे छोड़ना नहीं है बिल्कुल, इसे अच्छे से चलाते रहना है। अब हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। यहाँ हम सूखे नारियल डाल रहे हैं। सूखा नारियल कद्दूकस कर लिए थे, आप चाहे तो कच्चा भी डाल सकते हैं, हमारे पास नहीं थे तो हम सूखे वाले डाल रहे हैं। मुझसे थोड़ा सा गिर गया है। अब इसमें 100 ग्राम के करीब छुहारा डालेंगे, इसको भी हम कद्दूकस कर लिए थे। फिर काजू बादाम डालेंगे और किशमिश हम लास्ट में डाले हैं खीर को उतारने के टाइम। अब किशमिश डाल के खीर को उतार लेंगे और नीचे चला लेंगे। देखिए मैदा कितना अच्छा से फूल गया है, इसे हम दो घंटा के लिए रेस्ट में रख दिए थे। अब इसके छोटे छोटे लोइया बना लेंगे और इसके पूड़ी बनाएँगे। छोटे छोटे लोइया बना के हम रख लेंगे, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा ही बना बना के रखेंगे, बेलते जाएँगे, फिर से बनाएँगे, ऐसे चलता रहेगा ये प्रोसेस। यहाँ मेरी बहन बोल रही थी, मेरा पैर देख रहा है, उसको भी वीडियो से काट लेना। चलिए मजाक को साइड में रखते हुए हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ छोटे छोटे लोइया काट लेंगे पूड़ी के लिए। हम इसे लोहे के कढ़ाई में बना रहे हैं। मेरी भाभी वहाँ पे आँच लगा रही है। kheer Puri रात में बन रही थी, इसलिए वीडियो ज़्यादा अच्छा नहीं आया है। जितना हो सका मैं रिकॉर्ड की हूँ, जितना नहीं हो सका मैं नहीं की हूँ। आपको ये वीडियो कैसा लगेगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। फ्रेंड्स इतनी मेहनत से वीडियो बनाते हैं, प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। अब हम एक एक करके लोई बना लेंगे, लोई बना के रख लेंगे, उसके बाद ही ज़्यादा बन जाएगा, उसके बाद ही बेलना स्टार्ट करेंगे, फिर बनाएँगे, ये प्रोसेस चलता रहेगा। देखिए इतना लोई बन गया है, अब हम इसे बेलेंगे। कढ़ाई पे हम रिफाइंड ऑयल डाले हैं, आप चाहे तो इसे घी में भी बना सकते हैं, पर हम रिफाइंड ऑयल में बना रहे हैं। यहाँ एक के जी के तकरीबन रिफाइंड ऑयल लगा था। अब इसमें हम बेलन चकला पे तेल लगा लेंगे ताकि पूड़ी आसानी से आ जाए। एक एक करके हम पूड़ियाँ बेलेंगे। मैं यहाँ पूड़ी बेल रही हूँ, मेरी भाभी छान रही है और मेरी बहन बैठ के देख रही है। वो बोलती मुझे कब देगी? मैं बोली ठीक है, मैं थोड़ा बेल लेती हूँ, फिर तुम बेलना, फिर मैं बेलूँगी, फिर तुम बेलना। ऐसे करके हम यहाँ ये वीडियो ज़्यादा लंबा हो गया था, इसलिए मैं बहुत सारे क्लिप हटा दी हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, मैं फिर से ऐसे कोई रेसिपी के साथ वीडियो लाऊंगी। मैं एक एक करके पूड़ी बेल रही हूँ, फिर हम कढ़ाई पे तेल गरम हो जाएगा तब डालेंगे। तेल जब पूरा गर्म हो जाए तभी पूड़ी डालना है, वरना पूड़ी फूलेंगी नहीं। अगर आप बिना गर्म किए हुए तेल में पूड़ियाँ डालेंगे तो वो कभी नहीं फूलेंगे। पूड़ी अगर फुलाना है तो गरम तेल में ही पूड़ियाँ डालें। फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ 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 शेयर ज़रूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आप मेरे केले की टिक्की की रेसिपी नहीं देखे हैं तो वो भी चैनल पे अवेलेबल है, उसे भी आप देख लीजिएगा। और मुझे फेसबुक और मेरे व्हाट्सएप चैनल पे ज़रूर फॉलो कीजिएगा। मैं इंस्टा आईडी भी बनाऊंगी तो उसका भी लिंक डाल दूंगी, तो आप उसे भी फॉलो कर लीजिएगा। आपको वहाँ पे न्यू अपडेट मिलते रहेंगे। यहाँ तेल गर्म हो गए थे तो भाभी एक एक करके पूड़ी डाल रही है। देखिए पूड़ी कितने अच्छे से फूल रहे हैं। गरम तेल पे पूड़ियाँ डालने से पूड़ी पूरे अच्छे से फूल जाते हैं। एक एक करके हम सारे पूड़ी को फुला लेंगे। यहाँ पे ये जितना भी पूड़ियाँ छनाया जा रहा है ना, ये सारा मेरी भाभी छान रही है। मेरा काम सिर्फ बेलना था और मैदे को सानना था, और मेरी कज़न सिस्टर जो है वो भी बेली है।
हम तीनों ने मिलकर ये बनाया है। आपको कैसी लगेगी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। देखिए ये इतना और बचा हुआ है, अभी ये इतना बनने वाला है। यहाँ अभी पूड़ियाँ छना रही है, ये देखिए लकड़े के चूल्हे पे, और इतना सारा बन गया है। हम कई सारा उठा के रख दिए हैं। तो रेडी है हमारी kheer Puri. देखिए ये कितना अच्छा लग रहा है ना, देख के मुंह में पानी आ गया है ना। एक पूड़ी आपको तोड़ के दिखा रही हूँ, खा के दिखा रही हूँ। देखिए ये बहुत ही स्वादिष्ट बना था। आप एक बार इस तरह से बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी पसंद आई होगी तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। मुझे फेसबुक और व्हाट्सएप चैनल पे ज़रूर फॉलो कीजिएगा, वहाँ पे भी मेरी आईडी है। जल्द मैं इंस्टाग्राम की भी आईडी बना लूँगी, उसका भी लिंक दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से भी आप फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।